हेलो दोस्तों, 2024 चुनाव महज 10 महीने बाकी है और ऐसे में तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। बीजेपी एनडीए को हराने के लिए INDIA गठबंधन बना दिया गया है। और आपको बताऊं, लगातार इस बीच गोदी मीडिया सर्वे कर रहा है। खासतौर से उत्तर प्रदेश में लगातार सर्वेक्षण सर्वे किए जा रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश से ही दिल्ली का रास्ता तय होता है। ऐसे में गोदी मीडिया ने एकदम उत्तर प्रदेश को सर्वे का अखाड़ा बना दिया है। एक से एक सर्वे निकलकर सामने आ रहे हैं। आज हम इस सर्वे की बात करेंगे, लेकिन दोस्तों ये नहीं भूलना चाहिए, ये वही गोदी मीडिया है जो भ्रामक खबरें फैलाता है, सूत्रों के हवाले से कहकर कुछ भी लिखता रहता है। पिछले दिनों गोदी मीडिया ने हास्यास्पद खबर चला दी और कहा कि बीजेपी बसपा का गठबंधन उत्तर प्रदेश में होने वाला है। खास तौर से इसने कहा कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बसपा और बीजेपी का गठबंधन होगा और जो एनडीए है आरएलडी के साथ नहीं जाएगी। ये सारी खबरें चल रही हैं गोदी मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में। अगर आप लोग होशियार नहीं होंगे तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं आप लोग आ, इसके शिकार हो जाएंगे। और ये लोग चाहते हैं, ये लोग चाहते हैं कि आप लोग इसके प्रभाव में आएं, क्योंकि गोदी मीडिया लगातार बीजेपी के पक्ष में माहौल बना रहा है, अपने आका को खुश करने की कोशिशें कर रहा है। और देखिए, गोदी मीडिया के तमाम खबरों को लेकर आकाश आनंद ने एकदम साफ कर दिया था। मेरे पिछले वीडियो में आप जाएंगे, मैंने उस पर विस्तार से बातचीत की है। आकाश आनंद ने कहा है कि गोदी मीडिया ये जो खबर चला रहा है ये भ्रामक खबर है, ये खबर एकदम गलत है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी से हमारा दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है, कहां बीजेपी और कहां हम, कहां वो हिंदुत्ववादी, कहां हम अंबेडकरवादी। ऐसे में बीजेपी से हम कभी भी गठबंधन नहीं करेंगे। ये आकाश आनंद ने एकदम साफ कर दिया था। देखिए, दिक्कत यह है कि आकाश आनंद जैसे या बहुजन समाज के तमाम नेताओं की खबरें आपको मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं मिलती हैं और इसीलिए हमारी जिम्मेदारी यहां पर बढ़ जाती है कि वो खबरें जो कोई नहीं दिखाता, कोई नहीं चलाता, जिस पर कोई बात नहीं करता, हम उस पर आकर बात करते हैं, जिससे आप लोग साफ-साफ चीजें समझ पाएं, क्योंकि ये लोग आपको लगातार भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में आपको सावधान सचेत रहने की जरूरत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि एनडीए और INDIA गठबंधन बन चुका है। INDIA गठबंधन की बैठक मुंबई में होने वाली है, जो अक्टूबर में प्रस्तावित है। और ऐसे में बहन जी को मनाने की कोशिशें भी लगातार की जा रही हैं। और आपको बताऊं तो बसपा को इसमें शामिल नहीं किया गया है, बहुत सारी पार्टियां इसमें शामिल नहीं हैं।
ओवैसी साहब की पार्टी भी इसमें शामिल नहीं है। कहा जा रहा है बिना दलित और मुसलमान के ये कैसा गठबंधन है, इसे कोई गठबंधन मानेगा? हालांकि मैं आपको बताऊं, सूत्रों के हवाले से लोग कह रहे हैं कि INDIA गठबंधन के लोग लगातार बहन जी के संपर्क में हैं, लगातार बहन जी को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं। अब दोस्तों उस सर्वे की बात करते हैं, उस सर्वे की जो गोदी मीडिया ने सर्वे किया है। देखिए, इंडिया टीवी और सीएनएक्स ने एक सर्वे किया है और सर्वे में खास तौर से इस सर्वे में खास तौर से उत्तर प्रदेश को जगह मिली है और वैसे कई राज्यों के बारे में सर्वे किया गया है, लेकिन आज मैं उत्तर प्रदेश के बारे में इसलिए बात करने वाला हूं क्योंकि सर्वे में जिस तरीके से बसपा को सीटें दी गई हैं वो किसी के गले नहीं उतर रही हैं। इन्होंने बसपा को जो सीटें दी हैं, बसपा को जो वोट शेयर मिला है, उस पर आज हम आपको आंकड़ों के हिसाब से बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं वोट शेयर की। देखिए, वोट प्रतिशत जो है बीजेपी को गोदी मीडिया ने दिया है, बीजेपी को 50% वोट मिल रहे हैं। सर्वे के हिसाब से गोदी मीडिया के, इंडिया टीवी के, सीएनएक्स के सर्वे के हिसाब से बीजेपी को 50% वोट मिलते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा समाजवादी पार्टी को गोदी टीवी ने, इंडिया टीवी ने यहां पर 23% वोट दिया है। और वहीं देश की जो राष्ट्रीय पार्टी है बसपा, उसको मात्र 12% वोट मिले हैं दोस्तों। 12%, आप समझ सकते हैं, बसपा से भी, बसपा से भी आधी, बसपा से भी आधा वोट शेयर यहां पर मिला है बहुजन समाज पार्टी को। और देखिए 50% बीजेपी को और 23% समाजवादी पार्टी को, यानी बड़ी चालाकी से गोदी मीडिया ने बीजेपी समाजवादी पार्टी के बीच में आधे आधे का डिफरेंस और समाजवादी पार्टी और बसपा के बीच में आधे आधे का डिफरेंस रखा है। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी को गोदी टीम की सर्वे ने मात्र 4% वोट दिया है, यानी 4% वोट शेयर कांग्रेस पार्टी को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और दोस्तों एक चीज आपको नोट करना होगा, चंद्रशेखर आजाद जो भीम आर्मी चीफ हैं, जिनकी आजाद समाज पार्टी है, उन्हें इस सर्वे में जगह ही नहीं दी गई है। तो क्या करेंगे चंद्रशेखर आजाद रावण? उन्हें तो कहीं कोई नोटिस भी नहीं कर रहा है, कहीं कोई सीट या वोट शेयर भी नहीं दे रहे हैं। अब बात करते हैं सीटों की। बहुत ही भ्रामक ये सर्वे है दोस्तों, फिर भी मैं बात कर रहा हूं इसलिए कहीं आप लोग इसके पक्ष में, इसके माहौल में आ ना जाएं। चलिए बात करते हैं BJP ko kitni seat मिली। तो गोदी टीवी ने अपने आका को तो झोली भर दिया है, गोदी टीवी ने अपने आका का झोली भर दिया है। गोदी टीवी ने बीजेपी को यहां पर 70 सीटें दे दी हैं।
आप सोच सकते हैं 80 लोकसभा सीटें हैं यहां पर, उत्तर प्रदेश से ही दिल्ली का रास्ता जाता है और बीजेपी को यहां पर 70 सीटें दे दी हैं और इसी जो 10 सीटें बाकी बचती हैं उसी में से सबको बांट दिया है। जैसे कि और सुनिए एक चीज और, चालाकी क्या किया गोदी टीवी ने, जो एनडीए में शामिल हैं, जैसे सुहेल देव समाजवादी पार्टी है, ओपी राजभर की ये पार्टी है, जो बहन जी के काफी मुरीद थे, बहन जी की तारीफ करते थे, भूरी भूरी प्रशंसा करते थे, ये भी अब कूद कर एनडीए के साथ चले गए हैं। तो अपना दल भी एनडीए के साथ है और ओपी राजभर की पार्टी भी एनडीए के साथ है। तो गोदी टीवी ने इसका ख्याल रखा है कि भाई ये मोदी जी के साथ हैं, इसलिए इनको थोड़ा सा सीट दिया जाए। अब देखिए अपना दल को गोदी टीवी ने 2 सीटें दे दी हैं, सुभाषपा जो है उसको 1 सीट दे दी है चालाकी से, और समाजवादी पार्टी आरएलडी गठबंधन को मात्र 5 सीटें। आपके गले उतर रही है बात, मात्र 5 सीटें दे रहा है, कैसे हो सकता है? अरे 27 लोकसभा सीटें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है, ये कैसे हो सकता है? तो क्या अखिलेश सही से लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं? क्या जयंत चौधरी सही से लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं? दोनों को 5 सीटें, INDIA गठबंधन में दोनों पार्टियां शामिल हैं, और उत्तर प्रदेश में जहां 80 लोकसभा सीटें हैं वहां पर गोदी टीवी दोनों को 5 सीटें दे रहा है। यहां तक कि जयंत चौधरी की पार्टी आरएलडी को 1 सीट और समाजवादी पार्टी को 4 सीटें मिल रही हैं। अब दिल की धड़कनें आपकी बढ़ने वाली हैं, दिल थाम लीजिए, क्योंकि गोदी टीवी ने जो सर्वे किया उस आंकड़ों से आप सुनेंगे वो आंकड़े तो आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों बसपा को जानते हैं, बसपा को गोदी टीवी ने एकदम शून्य मान लिया है। अपने सर्वे में गोदी टीवी ने बसपा को 0 सीटें दी हैं। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है कि ये किस तरह का सर्वे है। 2000 लोगों के बीच में गए, 4000 लोगों के बीच में गए, या टेलीफोन से ही किसी से बात करके आंकड़ों को भर लिया गया। आप सोच सकते हैं बसपा को 0 सीटें मिलना कितनी बड़ी बात है। अरे माना कि 2014 में बसपा को 0 सीटें मिली थी, लेकिन 2009 में 20 सीटें भी तो मिली थी, 2019 में 10 सीटें भी तो मिली थी। उसको गोदी टीवी भूल गया और अपने हिसाब से आंकड़े भर रहा है। देखिए 2019 में आपको बताऊं तो बीजेपी को उत्तर प्रदेश में 62 सीटें मिली थी और अपना दल को 2 सीटें मिली थी, समाजवादी पार्टी को 5 सीटें, बहुजन समाज पार्टी को 10 सीटें मिली थी, कांग्रेस को 1 सीट मिली थी। बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी यहां पर गठबंधन में चुनाव लड़े थे, इसलिए इनको यहां पर 15 सीटें मिली थी। लेकिन इस बार बहुजन समाज पार्टी को 0 सीट दे रहा है गोदी टीवी। और दोस्तों ये एकदम भ्रामक है, एकदम ये आंकड़े दोस्तों गले नहीं उतर रहे हैं, जिस क्योंकि जिस तरीके से बसपा चुनाव लड़ रही है इस बार वो दिलचस्प है। लगातार रैलियां की जा रही हैं। आकाश आनंद काफी एक्टिव हैं। 9 अगस्त को भोपाल में वो दहाड़ने वाले हैं और लगातार बहन जी भी एक्टिव हैं, रणनीति बना रही हैं, दिल्ली प्रवास पर हैं, यहीं से सारी बैठकें हो रही हैं और ऐसे में गोदी टीवी अपने हिसाब से आंकड़े भर रहा है। तो इसका मतलब आप सीधा समझिए कि बीजेपी के पक्ष में सीधा सीधा गोदी टीवी माहौल बना रहा है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। आपको अगर कोई ये खबर शेयर कर रहा है, कोई ये खबर बता रहा है कि बीजेपी यूपी में जीत रही है, तो आप सावधान हो जाइए, क्योंकि आपको भ्रमित करने की, आपको बरगलाने की कोशिशें की जा रही हैं। सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है। आप मेन स्ट्रीम मीडिया की खबरों पर ज्यादा विश्वास मत करिए, क्योंकि ये खबरों को तोड़ मरोड़ कर पेश करता है और आपको, आपको वहां पर दिग्भ्रमित करने की कोशिश की जाती है। और देखिए दोस्तों, बसपा INDIA गठबंधन में जाएगी कि नहीं, आकाश आनंद ने, बहुजन समाज पार्टी ने इसको लेकर तीन बातें कही हैं। बीजेपी बसपा गठबंधन को लेकर कहा कि ये जो खबरें चलाई जा रही ये खबरें बिल्कुल निराधार हैं, ये खबरें भ्रामक हैं। साथ ही साथ दो और बड़ी बातें कही गई हैं। कहा जा रहा तीसरा विकल्प उभर रहा है, यानी तीसरा मोर्चा बन रहा है उत्तर प्रदेश में। आकाश आनंद खुद कह रहे हैं तीसरे मोर्चे को भारी समर्थन मिल रहा है। इसके अलावा एक और बड़ी बात कही कि जो हमने गठबंधन को लेकर बात कही थी, हमारा स्टैंड एकदम साफ है, ना एनडीए के साथ जाएंगे ना INDIA के साथ जाएंगे। लेकिन दोस्तों ये है राजनीति, आज आपके फैसले कुछ और हैं, कल कुछ और हो सकते हैं। यहां पर आप एकदम रिजिड नहीं हो सकते, तटस्थ नहीं हो सकते। ऐसे में फैसले बदलेंगे, पुनर्विचार होगा। उम्मीद करिए बहन जी भी INDIA गठबंधन के साथ आएंगी। दोस्तों ये खबर जो आई है, ताजा सर्वे जो सामने आया है, सोचा हमने इसको शेयर किया जाए, आपके साथ बातचीत किया जाए। और ये खबर जो है कहीं ना कहीं एकदम निराधार है। बसपा को 2024 में शून्य सीटें जो दी जा रही हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक माहौल बनाने की कोशिश है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं चाहता हूं इस वीडियो को खूब सारा शेयर करिए, जन जन तक पहुंचाइए, जिससे बहुजन समाज जागरूक हो। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।